हेलो फ्रेंड्स, विलकम बेक टो माइचेनल मैं संध्या और आप देख रहे हो संध्या सिलाइड डीजाइन हम लोगोंने पिछली वाली क्लास में सिंपल सलवार की ड्राफटिंग देखा था आज के दिन हम लोग सिंपल सलवार की कटिंग सीखने वाले हैं कपड़े में तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं यह मैंने दो मीटर कपड़ा लिया हुआ है अब हम क्या करेंगे इसको पूरा ओपिन कर लेंगे तो इसे मैं पूरा ओपिन कर लेती हूँ तो देखिया फ्रेंट्स इस तरह से मैंने इसको ओपिन करके दो फोल्ड में रख लिया है तो इसको मैंने लंबाई में फोल्ड किया है तो देख सकते हो यह हमारा लंबाई में एक साइड फोल्डेट साइड है अब हम क्या करेंगे इसको वेर्थ में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे तो इस तरह से ये हमारे चार लेयर में कपड़े हो जाएंगे पहले हमने दो बार फोल्ड किया एक बार दो फोल्ड में और फिर से एक बार फोल्ड किया तो ये हमारे चार फोल्ड हो गए अब चार फोल में रखने के बाद यहां पर हम अपने निशान लगाएंगे तो सबसे पहले हम उपर की साइड हाफ इंच मार्जिन के लिए निशान लगाएंगे जो हमारा बेल्ट के साइड जुड़ेगा जाके तो यहां से हम अपना कपड़ा निकाल देंगे तो इसके लिए बस हाफ इंच पर निशान लगाना है और पूरे में शीदी लाइन खीज देनी है तो यह हमने यहां पर उपर हाफ इंच मार्जिन निकाल दिया अब इसके बाद क्या करना है अपना इंची टेप पकरना है और जितना हमारी लेंथ है ठीक है यहां पर निशान लगाया है यहां से पूरे कपड़े में पहले हम एक सीधी लाइन कीज देंगे ठीक है अब हम क्या करेंगे नीचे की साइड हमको मोहरी के लिए कपड़ा चाहिए जो हमारा फोल्ड होके उपर की साइड को आ जाएगा तो यह हमें दो इंच की लेना है तो आप अगर जहां पर ज्यादा चौड़ी मोहरी बनाना चाहो तो इस्टरा भी ले सकते हो इस तरह से यह हमारी लंबाई हो गई उपर के साइड मार्जिन निकाल दिया नीचे की साइड हमको मोहरी फोल्ड करने के लिए ले लिया और लंबाई में हमने बेल्ट साथ इंच माइनस कर दिया है अब हम क्या करेंगे जितनी भी हमें मोहरी रखनी है हम नीचे की साइड से पहले मोहरी के लिए निशान लगा लेंगे जैसे कि यहाँ पे आपको 7 इंच 6 इंच जितनी भी रखनी है उसमें से 1 इंच हमें यहाँ पे margin ले लेना है तो यह हमने यहाँ पर 1 इंच margin ले लिया ठीक है अब हम क्या करेंगे इधर साट जो हमारा open side है यहाँ पर हम अपने आशन का निसान लगाएंगे तो जितना भी हमारा आशन है यानि कि हमको यहाँ पर अपने hip का तीसरा भाग करके यहाँ पे 1 इंच प्लस करके लेना है तो यहाँ पर जितना भी आ रहा है उसमें से उपर के side belt हमारी जितनी जुड़ेगी 7 इंच की तो आप अगर 9 इंच पे लगाओगे तो आपका सलवार खराब नहीं होगा अब हमको अंदर के side 2 इंच पर निसान लगाना है और जो हमने 2 इंच अंदर के side निसान लगाया हो उपर तक एक line हम खीज देंगे पूरे में तो इस तरह से हमने यहाँ पर line केज दिया अब हम half इंच का निसान लगाते हुई यहाँ पर पूरे में गुलाई कर लेंगे तो इस तरह से हमने यहाँ पर पूरे में गुलाई कर लिया है ठीक है यह हमारा action complete हो गया है अब हम यही कोने से बिल्कुल नीचे तक जो हमारा मोरी का निसान है वहाँ तक इस तरह से तिर्ची line कीज देंगे तो इस तरह से इंची टेफ से रखने के बाद निसान लगा लेना है हलके हलके से फिर पटरी के साहता से line सीधी कर देनी है यानि कि तिर्ची में ही सीधी करना है अब हम क्या करेंगे इसको बिल्कुल side से cutting कर लेंगे जिस तरह से हमने यहाँ पे निशान लगाया हुआ है तो बस इसे हम cut कर लेते हैं तो इस तरह से यह हमारी पूरी cutting complete हो गई है अब हम क्या करेंगे उपर के side जो हमारा folded side है इसे भी हमें open कर लेना है यानि कि यहाँ पे हमें बिल्कुल पतला कपड़ा कट करके निकाल देना है तो देखे इस तरह से हमारी पूरी cutting complete हो गई है अब हम इसको side में रखते हैं यहाँ पर औरे में देखो आप अगर चाहते तो पहले भी बेल्ट निकाल सकते हो उसमें क्या होता कि घेर कम आता लेकिन यहाँ पे इस तरह से घेर जादा आजाएगा और आपका कपड़ा भी waste नहीं होगा बेल्ट हमारी वैसे भी जादा दिखाई नहीं देती है और इतने joined नहीं लगेंगे सिर्फ दो ही joined लगेंगे तो इस तरह से हमने यहाँ पे joined लगा लिया है side से कपड़ा cut कर लिया है अब cut करने के बाद देखो यहाँ पर हमको इस तरह से बेल्ट कितनी लेनी है जितनी आपकी कमर है कमर को हमको 4 इंच लोजिंग लेके उसमें 1 इंच margin के लिए add करने है यानि कि जितनी कमर है उसमें हमें 5 इंच add कर लेना है और फिर उसका आधा कर लेना है क्योंकि यह हमारे दो इंच ले लिया यानि कि ये नौ इंच पर निशान लगाया तो फ्रेंड्स अब हम उसी निशान के उपर से इसे कट कर लेंगे तो इस तरह से ये हमारी बेल्ट की कटिंग हो गई है और ये हमारी कल्यों की कटिंग हो गई है अब हम क्या करेंगे अपने बेल्ट को शायड में रखेंगे अब हम शिलाई भी इसी वीडियो में सीखेंगे तो बेल्ट को हम शाइट में रखते हैं सबसे पहले हम अपनी कलियां जोड़ेंगे तो कलियों में सबसे पहले हमें अपना आसन जोड़ना है तो इसको हमने इस तरह से रखा रखने के बाद इसको ऐसे पूरा कली भी रखा हुआ है ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको उल्टे साइट को हमारा मारजिन आना चाहिए हमने यह आशन पकड़ा एक कली का और सेम इसी तरह से दूसरे कली का आसन पकड़ना है पकड़ने के बाद यहां पे हमें शिलाई लगा लेना है तो इस तरह से यह हमने प मारजिन है वो दोनों का उल्टे साइड में आए ठीक है सीधे साइड में नहीं जाए तो बस अब हमने इस तरह से शिलाई लगा लिया है यह भी शिलाई लग चुकी है तो इस तरह से यह हमारा दोनों पैर का सलवार जोड़ चुका है अब इसको जोड़ने के बाद यहां पर हम अपनी बेल्ट जोड़ेंगे तो बेल्ट जोड़ने के लिए सबसे पहले हम अपनी बेल्ट को तयार करेंगे तो तयार करने के लिए क्या करेंगे पहले तो हम यहां पर बीच में से जॉइंट लगाना होगा तो यहां पर हम बीच में जॉइंट लगा लेते हैं जो ह यहाँ पर शिलाई लगा लेना है यह मैंने शिलाई लगा लिया हैं आग कर दो फिर्ट पर से यहाँ पर शिलाई लगा लिया है अब हम क्या करेंगे यहां पर इसको साइट साइट को कप्ड़े कर देंगे दोनों को और यहां पर उपर से शिलाई लगा लेंगे तो यह हमने यहां पर शिलाई लगा लिया है अब इतनी शिलाई लगाने के बाद क्या करेंगे इसको पूरा ऐसे उलटा साइड को रखेंगे ठीक है अब रखने के बाद देखो इसको इस तरह से हम को यहां पर फोल्ट करना है उपर के साट जो हमारा नारा पड़ता है या लाश्टिक पड़ती है जो भी डालना हूँ आपको तो यहां पे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद पूरे गुलाई में ऐसे ही हमें शिलाई लगा लेना है तो यह हमें उल्टा साइड को फोल्ड करना है सीधे साइड को हम नहीं फोल्ड करेंगे उल्टे साइड को फोल्ड करेंगे तह साइड वाले निकालना है तो इससे क्या होगा हमें चुन्नट डालने में प्लेट से जुटा लेंगे तो वहाँ पर आराम रहेगा समझ में अच्छे से आएगा आप देखो इसको हमने इस तरह से रखा जो हमारा इधर का कपड़ा है हम यहां पर प्लेट डालेंगे और इधर वाली इसमें प्लेट डालेंगे तो हम बीच में प्लेट नहीं डालेंगे सिर्फ साइड साइड में प्लेट डालेंगे अब हमको चार-चार अंगुल दोनों साइट दियाने की शेंटर से दोनों साइट छोड़ना है यहाँ पे हम बिल्कुल भी फ्लेट्स नहीं डालेंगे अब हमने अपनी कली ले ली है जो हमने आसन है हमारा बिल्कुल शेंटर पर होना चाहिए इस तरह से रखने के बाद दोनों साइट हमें चार-चार अंगुल कपड़ा छोड़ते हुए यहाँ पे पूरे में शिलाई लगाना है तो बस इतने में मैं शिलाई लगा लेती हूँ फिर फ्लेट्स की इस तरह से डालते हैं वो देखते हैं अब हमको इतने में कर लेट नहीं डालना थे ठीक है अब देखे यहाँ पर जो हमारा विल्कुल शेंटर और पर ब्लेट चे करना है अब इतना कपड़ा जो बचा है ये पूरा इतने में ही अरजश्ट करना है तो यहां पे हम उतनी प्लेट डालेंगे जितने में यहां पे हमारे अरजश्ट हो जाए तो बस सारी प्लेट से सेम बराबर की कपड़े में ही डालना है एक प्लेट जितनी चौड़ी डालेंगे उतनी ही सारी प्लेट चौड़ी डालेंगे ठीक है तो इस तरह से यह हमने इसको और जो प्लेट हम डालना है इसको हम अपनी साइट को गुमा के डाल रहे हैं अप देख पार हो आप यूडियो पे इस तरह से हमने इसको डाला और फि बैभर यहारा तो पीछे नहीं नहीं डाले रहा हैं. यह सुलिका हैं । हम उतने के बाद पर जावगाशनете को प्रेड़ पर सुख़ने के बाद सब्सक्राइए। यह बैद सब्सक्राइब लिए मैं के जाएं पर नहीं दालiva. अब हम इस प्लेट को दूसरे साइट को डालेंगे तो देखो दोनों का आसन हमें बिलकुल सेंटर पर ही रखना अब बैक पार्ट का आसन मेंने बैक वो जो हमारी बेल्ट लगी हुई है बैक पार्ट में ही बिलकुल मिलाके लगाया हुआ है अब हम इसको दूसरे साइट के इस तरह से हमने यहाँ पर प्लेट से डाल लिया है तो देख सकते हो बैक पार्ट में हमने चिलाई नहीं लगाया है ना ही फ्रेंट पार्ट में प्लेट से डाला है ना बैक पार्ट में प्लेट से डाला है जिससे कि हमें ये इस चिलाई लगाने के बाद हमारे शलवार में फिनीशिंग अच्छी आती और देखने में सुन्दर लगता है तो फ्रेंट से इस तरह से ये हमने यहाँ पर कम्प्लीट कर लिया अब इसके बाद नीचे की साइड मोहरी कम्प्लीट करनी है सबसे पहले तो मोहरी के लिए ये मैंने 1.5 इंच की पट्टी कट किया हुआ है और ये हमको चौडाई में जो हमारी है तो ये हमारी 14 इंच या 15 इंच की है तो ये आपको अपने अकॉर्डिंग लेना है जितनी भी चौडाई रखनी है आपको अपने मोहरी की ठीक है तो आहां में इस तरह से ये ले लिया और लेनी के बाद फिर से इसको इस तरह से अंदर की साइट को फोल किया और फोल्ड करने के बाद यहां पर शिलाई लगा लेनी है तो आप सीडी शिलाई लगा सकते हो या फिर आप तिर्ची जो हमारी डिजाइन वाली सिलाई होती है वो भी लगा सकते हो तो इस तरह से यह हमारा नीचे का मोरी कम्प्लीट हो गया तो जैसे मुझे 7 इंच पर रखनी है तो सेम 7 इंच पर हमें दोनों पर निशान लगाना है बिलकुल बराबर से जिससे कि हमारी मोहरी दोनों की बराबर आए हमने इस तरह से निशान लगाया निसान लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे यहां पर इसको बिलकुल बराबर से मिलाते हुए शिलाई लगाएंगे तो बस अब हम पूरे फिटिंग में शिलाई लगा लेंगे जो नीचे साइड का हमारा शिलाई है तो बस इस तरह से यहाँ पर हम शिलाई लगा लेते हैं तो ध्यान रहे यह वाली शिलाई जो हम लगाएंगे अच्छे से पहले हमें जब भी हम सुरुवात करते हैं तो शिलाई को अच्छे से लॉग कर देते हैं और यह शिलाई हम डबल शिलाई लगाएंगे पहले एक बार लगा देंगे फिर से दुबारा से लगा देंगे जिससे की हमारी यह शिलाई खुले नहीं तो इस तरह सी है हमने यहां पर शिलाई लगा के सलवार को कंप्लीट कर लिया है फ्रेंट्स आई होप आपको समझ में आया होगा तो फ्रेंट्स इस तरह से हमें अप ते के लिए बाइ-बाइ